आप देख रहे हैं कर्मचारियों और सरकारी योजनाओं से जुड़ी खबरों का आपका अपना चैनल एम्प्लॉय खबर। नमस्कार दोस्तों, Employee Khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में यहाँ पर EPS 95 pension धारक इस समय जिस हालात से गुजर रहे हैं, उन सभी EPS 95 pension धारक पैंसठ लाख EPS 95 पेंशनर्स और उनके परिवार के लिए यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वित्त मंत्री श्री निर्मला सीतारमन और श्रम मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार जी को एक यहाँ पर जो है प्रपत्र लिखा गया है, उसके बारे में जो है आपको जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लेकिन एक अनुरोध यहाँ पर जो है आप सभी से करूँगा कि वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। क्या पता आपका एक शेयर यहाँ पर जो है किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ चले जाए जो कि यहाँ पर इन EPS 95 pension धारक और उनसे जुड़े परिवारों की इन तकलीफ़ों को यहाँ पर जो है समझ सके। तो वीडियो को जो है पाँच से सात मिनट का वीडियो है, शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिए और साथ ही इस पोस्ट को भी जो कि Employee Khabar डॉट कॉम पर डली है इसे भी पढ़िए और यदि आपको जो है सही इनकी समस्या लगती है तो इसे जो है आगे फॉरवर्ड और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए आते हैं यहाँ पर वीडियो में और आपको बताते हैं पूरी खबर यहाँ पर जो है क्या है। तो खबर को आप यहाँ स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे। पैंसठ लाख EPS 95 पेंशनर्स परिवार के लिए पाँच हज़ार रुपये का राहत पैकेज की मांग यहाँ पर जो है की गई है। मांग किसके द्वारा की गई है ये सारी जानकारी भी आपको जो है यहाँ पर बताएंगे। वर्तमान समय में देश में कोरोना महामारी की वजह से 21 दिनों का लॉकडाउन चल रहा है और इसे और आगे बढ़ाने की संभावना भी यहाँ पर जताई जा रही है। देश में पाँच से छः राज्य ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर जो है 30 अप्रैल तक के लिए लॉकडाउन को आगे बढ़ा भी दिया है। ऐसे में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने विभिन्न क्षेत्र के मजदूरों, किसानों और आदि अन्य लोगों के लिए भी यहाँ पर जो है राहत पैकेज की घोषणा की है, लेकिन इस राहत पैकेज में EPS 95 पेंशनर्स के लिए कोई राहत नहीं है, जिनकी संख्या देश में तकरीबन पैंसठ लाख है और यह मामला इन पैंसठ लाख पेंशनर्स परिवारों के लिए है। All India coordination committee EPF pensioners association ने यहाँ पर जो है कोविड नाइन्टीन पैकेज में ईपीएफ पेंशनर्स यानी कि EPS 95 पेंशनर्स के लिए भूतपूर्व भुगतान का अनुरोध करते हुए ज्ञापन प्रस्तुत किया है और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, माननीय वित्त मंत्री श्री निर्मला सीतारमन जी और माननीय श्रम श्री संतोष कुमार गंगवार जी से पाँच हज़ार रुपये की राहत राशि EPS 95 पेंशनर्स को देने के लिए यहाँ पर जो है प्रपत्र लिखकर ज्ञापन प्रस्तुत किया है और समिति ने विश्वास बताया है कि उनकी मांगों पर सरकार यहाँ पर जरूर सुनेगी। आपको बता दें कि EPS 95 वृद्ध पेंशनर्स देश के लिए हमेशा ही से ही यहाँ पर जो है तत्पर रहे हैं, जो है तत्पर रहे हैं।
सबसे पहले तो यह 30 से 35 साल की यहाँ पर जो है अपनी नौकरी में योगदान देते हैं। इसके बाद में ज़्यादातर E P S ninety five pensioners के हाथ में यहाँ पर वर्तमान में 200 से लेकर 2500 रुपये तक ही Pension यहाँ पर प्रति माह आ रही है। हालांकि सरकार की ओर से 2014 में Pension धारकों को न्यूनतम Pension इनकी एक हज़ार रुपये प्रति महीना करने की बात कही गई थी, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे पेंशनर्स यहाँ पर ऐसे हैं जिनको एक हज़ार रुपये से कम Pension यहाँ पर जो है मिल रही है। मैं यहाँ पर जो है E P S ninety five pension धारकों की इस Pension के मुद्दों को पिछले डेढ़ से दो साल से यहाँ पर कवर कर रहा हूँ और यहाँ पर बहुत सारे लोगों के कमेंट्स ऐसे आते हैं कि उनको जो है दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ और आठ सौ रुपये तक ही यहाँ पर जो है Pension प्राप्त होती है। इतनी कम Pension मिलने के बावजूद भी यहाँ पर Pension धारकों ने अपना फर्ज बखूबी निभाया है। चाहे पुलवामा हमले में शहीदों को दी जा रही वाली राशि की बात हो, चाहे कोरोना वायरस से लड़ने के लिए देश में अपना यहाँ पर सहयोग की बात हो, इस यहाँ पर जिन Pension धारकों को एक हज़ार रुपये से कम की Pension मिल रही है, ऐसे में वो अपना परिवार का गुजारा किस तरह से करेगा, ये तो सोचने वाली बात है ही। साथ ही इसके बावजूद उन्होंने यहाँ पर अपने एक दिन की Pension का भुगतान यहाँ पर प्रधानमंत्री राहत कोष में किया है। नाइन्टी फाइव Pension धारक पिछले छः से सात सालों से यहाँ पर जो है लगातार अपनी Pension धारकों की Pension की Pension में वृद्धि की मांग यहाँ पर कर रहे हैं, लेकिन अभी तक Pension धारकों की मांगें मंजूर नहीं की गई है। आज Pension धारकों के सामने विपरीत हालत है। ऐसे में वास्तव में यहाँ पर जो है सरकार को इन पैंसठ लाख E P S ninety five pensioners और उनके परिवार के बारे में सोचने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, बस यही उम्मीद के साथ कि यह पोस्ट, ये वीडियो आप जो है फॉरवर्ड करके, सेंड करके जो है आगे तक पहुंचाएंगे और ये वीडियो किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ ज़रूर जाएगा जिसके भी पास जो है यह वीडियो जाता है। तो प्लीज़ इन E P S ninety five pension धारकों के बारे में ज़रूर सोचिएगा, क्योंकि इनको जो है इस कोरोना लॉकडाउन में कोई राहत राशि नहीं मिली है। आप खुद ही सोच सकते हैं कि जिनको जो है एक हज़ार रुपये से भी कम यहाँ पर Pension मिल रही है, वो अपना परिवार कैसे चलाएगा। और साथ ही उनमें से भी यहाँ पर जो है Pension धारकों ने अपनी एक दिन की Pension प्रधानमंत्री राहत कोष में यहाँ पर जो है दी है। तो दोस्तों, यही वीडियो, ये जानकारी आप तक पहुँचाना था। ऑल इंडिया कोऑर्डिनेशन कमेटी का भी यहाँ पर धन्यवाद, जो कि उन्होंने यहाँ पर इन Pension धारकों की तकलीफ़ों को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तक पहुँचाने का प्रयास। आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा Employeekhabar चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।